साइबर अटैक यानी डिजिटल चोरी या ऑनलाइन की गई धोखाधड़ी। साइबर अटैक को कंप्यूटर सिस्टम, नेटवर्क और टेक्नोलॉजी के जरिए अंजाम दिया जाता है। यह ऐसी ऑनलाइन ठगी है जिसका शिकार एक शख्स भी हो सकता है, कोई कंपनी और यहाँ तक कि सरकार भी। साइबर हमलों का मकसद गोपनीय जानकारी चुराने से लेकर महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे को बाधित करने और ऑनलाइन फिरौती मांगने जैसा कुछ भी हो सकता है। साइबर अटैक करने वाले अपराधी फिशिंग, स्कैम, मालवेयर और कई प्रकार की हैकिंग के तरीकों को अपना सकते हैं। आजकल तो आप देखते होंगे यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बताते हैं कि कैसे ऑनलाइन फ्रॉड करें, लेकिन ये गलत है। ऐसे प्रोग्रामों को शुरू नहीं करना चाहिए। टेक्नोलॉजी के विकास के साथ ऑनलाइन किए जाने वाले हमले भी बढ़ने लगे हैं। कितने प्रकार के होते हैं साइबर अटैक, ये भी बात करेंगे। ऑनलाइन किए गए अपराधों में तेजी से इजाफा हुआ है। बदलते वक्त के साथ साइबर अटैक के नए नए तरीके हमारे सामने आए हैं। बात करते हैं मालवेयर अटैक। ये क्या होता है, मालवेयर अटैक किसे कहते हैं? इस अटैक में एक संदिग्ध सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है। इसका मकसद कंप्यूटर सिस्टम को नुकसान पहुंचाना होता है। इस तरीके से इसको डिजाइन किया गया है कि वह वायरस, वर्म्स और ट्रोजन और रैंसमवेयर का रूप ले सकता है। उसके बाद बात करेंगे फिशिंग अटैक की। आखिर फिशिंग अटैक क्या होता है? जी हाँ, फिशिंग अटैक साइबर अटैक की दुनिया में सबसे आम तरीका है ठगी का। इसमें यूजर्स के पासवर्ड और क्रेडिट कार्ड नंबर जैसी संवेदनशील जानकारी चुराई या फिर धोखे से ली जाती है। कभी-कभी आप जानते होंगे आपके पास फ़ोन भी आता है कि आप ओटीपी बताइए, ऐसा कुछ बताइए, तो आपको ऐसा कुछ शेयर नहीं करना होता है। अब बात करते हैं पासवर्ड अटैक। ये पासवर्ड अटैक आखिर क्या होता है? पासवर्ड अटैक का मकसद पासवर्ड को क्रैक करना होता है या फिर संवेदनशील जानकारी तक पहुंच जाना होता है। उसके बाद बात करते हैं स्मिशिंग। स्मिशिंग क्या होता है आखिर? संदिग्ध ईमेल या फिर एसएमएस के जरिए ऑनलाइन फ्रॉड को अंजाम देना। इसमें आपको बता दें, संदिग्ध ईमेल या फिर एसएमएस के जरिए ऑनलाइन फ्रॉड को अंजाम देना स्मिशिंग कहलाता है। कभी-कभी आप देखते होंगे आपके पास फ़ोन आता है कि आप मैम या सर आप ओटीपी बताइए, तो आपको ऐसा नहीं बताना होता, मैं आपको बार-बार कह रही हूँ। हाल के दिनों में ऐसे हमले तेजी से बढ़े हैं। लॉटरी, ईमेल, बैंक अकाउंट में अपडेशन के बहाने बनाकर ऐसे मैसेज भेजे जाते हैं और फिर एक लिंक के जरिए यूजर्स की सारी जानकारियाँ चुरा ली जाती हैं और पूरी ज़िंदगी भर की उसकी जो कमाई होती है वो एक सेकंड में लुट जाती है। साइबर अटैक के नुकसान क्या क्या हैं बात करेंगे। ऐसे साइबर हमलों से किसी भी शख्स को वित्तीय, निजी या प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंच सकता है। आपकी ज़िंदगी भर की कमाई एक मिनट में चली जाती है। इसकी जद में सिर्फ एक यूज़र ही नहीं, कंपनियों और संस्थाएं भी आ सकती हैं। साइबर हमलों में डेटा चोरी, पर्सनल जानकारी की चोरी और प्रतिष्ठा को गंभीर नुकसान पहुंचाना होता है। या नहीं, इन अपराधों से किसी भी कंपनी या संस्थान का संचालन ठप हो सकता है। साइबर अटैक से बचने के लिए सबसे बुनियादी बात है कि सतर्कता, आप सतर्क हो जाएं बिल्कुल। किसी भी फ़ोन कॉल का जवाब ना दें, किसी भी ओटीपी।